महीने भर से ज्यादा हो चुका इजरायल हमास युद्ध अभी भी जारी है और दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। इसी बीच संयुक्त राष्ट्र सचिव एंटोनियो गुटेरेस लगातार सीज फायर के लिए कह रहे हैं। इसके साथ ही उन्होंने ये कह दिया कि गाजा बच्चों का कब्रगाह बनता जा रहा है।
Gaza is becoming Ladies and gentlemen of the press, Gaza is becoming a graveyard for children. Hundreds of girls and boys are reportedly being killed or injured every day. More journalists have reportedly been killed over a four week period than in any conflict in at least three decades. More United Nations aid workers have been killed than in any comparable period in the history of our organization.
उन्होंने कहा कि जंग में दोनों पक्षों और अंतर्राष्ट्रीय समुदाय को मौलिक जिम्मेदारी निभानी पड़ेगी। संयुक्त राष्ट्र के प्रमुख ने कहा कि जंग की शुरुआत से ही फिलिस्तीन शरणार्थियों के लिए काम करने वाले संयुक्त राष्ट्र राहत और कार्य एजेंसी यानी यूएनआरडब्ल्यूए के कर्मचारी भी मारे गए हैं। एंटोनियो गुटेरेस ने एक्स पर पोस्ट कर कहा कि हाल के हफ्तों में हमारे संगठन के इतिहास में किसी भी अवधि की तुलना से अधिक संयुक्त राष्ट्र सहायता कर्मी मारे गए हैं, लेकिन Israel ने शायद कुछ और तय कर लिया है। इसी सिलसिले में Israel के प्रधानमंत्री ने कहा कि हमास के अनिश्चितकालीन जंग के बाद गाजा की सुरक्षा का जिम्मा Israel के हाथों में होगा।
אזרחי ישראל, אני מבקש לעדכן אתכם על המשך המלחמה. בדרום, המלחמה ברצועה מתקדמת בעוצמה שהחמאס מעולם לא הכיר.
हमने देखा है कि अगर हमारे पास सुरक्षा की जिम्मेदारी नहीं होगी तो क्या होगा।
אזרחי Israel, אני מבקש לעדכן אתכם על המשך המלחמה. בדרום, המלחמה ברצועה מתקדמת בעוצמה שהחמאס מעולם לא הכיר. העיר עזה מכותרת. אנחנו פועלים בתוכה, אנחנו מעמיקים את הלחץ על החמאס מדי שעה, מדי יום. עד כה חיסלנו אלפי מחבלים מעל הקרקע ומתחת לקרקע. ביניהם חיסלנו רבי מרצחים שתכננו וביצעו את הטבח הנורא בשבת השחורה לפני חודש.
एक तरफ Israel ने हमले जारी रखे हैं तो दूसरी तरफ गाजा में मदद का सिलसिला भी जारी रखा है। इसके साथ ही उसका लक्ष्य है कि गाजा के नागरिकों को सुरक्षित बाहर निकालना। ये जंग अभी और क्या रूप लेगा, ये वक्त ही बताएगा।